Welcome to Focus Power. आज की जो अपडेट होने वाली है आईटीबीपी की तरफ से वैकेंसीज का नोटिफिकेशन आउट किया गया, शॉर्ट नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो आपको जल्दी ही आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में भी देखने को मिल जाएगा। और अप्लाई कब से शुरू होंगे, क्या क्या आपकी सैलरी रहने वाली, कौन सी पोस्ट पे क्या क्वालिफिकेशन है, सबको डिस्कस करेंगे वीडियो में, लास्ट तक बने रहे। तो फिलहाल तो अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन है तो वही डिस्कस करते हैं। क्वालिफिकेशन वगैरह आपको सब यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जो जो मेन मेन चीज़ें वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो शुरू करते हैं। Recruitment of the post of head constable और कांस्टेबल, जो आपकी रैंक रहने वाली है HEAD CONSTABLE की है और कांस्टेबल के लिए निकाली गई है। कौन से इसमें है, मोटर मैकेनिक के लिए निकाली गई है, मोटर मैकेनिक 2024। अब देखो यहाँ पे ग्रुप सी की ये पोस्ट रहने वाली है। लेवल फोर रहेगा आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ तक, और जो कि HEAD CONSTABLE का पे स्केल रहने वाला है। कांस्टेबल का पे स्केल आपका लेवल थ्री का रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से sixty nine thousand one hundred तक, जो कि सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग रहेगा। ये आपके बेसिक पे बताए गए, बाकी अलाउंस जुड़ के अच्छी खासी सैलरी आपकी यहाँ पे बन जाती है। अब आपको अप्लाई करना है और कौन कौन सी यहाँ पे कितनी कितनी कैटेगरी वाइज वैकेंसीज है, सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं। HEAD CONSTABLE में टोटल सात पोस्ट है। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, यूआर की दो, एससी की जीरो है, एसटी के लिए तीन है, ओबीसी की एक है, ईडब्ल्यूएस की एक है। इस तरीके से सात पोस्ट HEAD CONSTABLE की हो जाएगी। कांस्टेबल मोटर मैकेनिक में टोटल चवालीस पोस्ट है, जिसमें से सत्रह यूआर, सात एससी, सात एसटी, सात ओबीसी और छह पोस्ट ईडब्ल्यूएस की होने वाली है, और टोटल चवालीस पोस्ट यहाँ पे कांस्टेबल मोटर मैकेनिक की होने वाली है। तो जैसे कि आपको नाम से ही पता चला होगा, जो मोटर मैकेनिक है तो इसमें मोटर मैकेनिक और डिप्लोमा वाले ही अप्लाई कर पाएंगे। तो आगे आपको क्वालिफिकेशन भी बता देता हूँ। अप्लाई कहाँ से करना है, ये recruitment dot I T B P police dot N I C dot in website है, यहाँ से आपको अप्लाई करना है। और एप्लीकेशन फीस जो आपकी रहेगी हंड्रेड रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। बाकी एस सी एस टी और जो एक्स सर्विस मैन कैंडिडेट है इनके लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं रखी गई है। ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और यूआर कैटेगरी वाले कैंडिडेट यहाँ पे फीस में फीस आपको सौ रुपये देनी होगी। फिर आते हैं एलिजिबिलिटी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। तो HEAD CONSTABLE के लिए एज लिमिट अट्ठारह से पच्चीस यूआर के लिए है ये। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ओबीसी से, एससी एसटी से, तो आपको पाँच साल तीन साल की छूट दी जाएगी जो सेंट्रल गवर्नमेंट में दी जाती है। अब आपको क्या चाहिए, twelfth pass from recognised board, यानी आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और इसके साथ आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए मोटर मैकेनिक में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से, यानी आईटीआई आपकी होनी चाहिए मोटर मैकेनिक ट्रेड से। साथ में तीन साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपका किसी भी रेपुटेटेड वर्कशॉप, यानी किसी डीलरशिप में वगैरह हो गया तो वहाँ पे आपका रेपुटेटेड वर्कशॉप में वो आ जाती है। किसी कंपनी की डीलरशिप होगी, हुंडई हो गया, मारुति सुजुकी होगी, या कोई भी अदर कंपनी है, उस वर्कशॉप में जहाँ से आपको लेटर हेड वगैरह प्रॉपर सब चीज़ मिल जाएगा। या कोई लोकल लोकल ब्रांड भी है जैसे कार्स ट्वेंटी फोर वगैरह है, इन इन सब इन सब जैसे वर्कशॉप में अगर आपने काम करा है तो आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगर अगर लोकल में भी है जहाँ से आपको लेटर हेड है तब भी आप आराम से अप्लाई करें। बाकी वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको तो ज़्यादा दिक्कत तो नहीं होती है, लेकिन उस टाइम पे आपको अगर रेपुटेटेड वर्कशॉप नहीं होती है तो उस टाइम थोड़ा दिक्कत आ सकती है, लेकिन आप एक्सपीरियंस है आपके पास लोकल वर्कशॉप का तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आईटीआई और ट्वेल्थ नहीं है तो आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा है अगर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से, तो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से आपका अगर डिप्लोमा है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं HEAD CONSTABLE की पोस्ट के लिए। तो ये आपकी क्वालिफिकेशन है, यानी पॉलिटेक्निक और आईटीआई वाले HEAD CONSTABLE पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आते हैं कांस्टेबल पोस्ट में जिसमें ज़्यादा वैकेंसीज है। एज लिमिट सेम है अठारह से पच्चीस साल, दसवीं पास, दसवीं के साथ साथ आपकी आईटीआई मोटर मैकेनिक ट्रेड से होनी चाहिए और साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड वर्कशॉप या फर्म से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो नॉर्मल कांस्टेबल वालों के लिए tenth plus ITI with three year experience, head constable के लिए twelfth plus ITI motor mechanic से विद थ्री ईयर एक्सपीरियंस। अगर ये नहीं आपके पास तो ऑटोमोबाइल से डिप्लोमा है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा वालों को एक्सपीरियंस की भी रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं मांगी गई है।
तो ये आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन रहने वाला है। ऑनलाइन मोड से फॉर्म भरे जाएंगे, कब से कब तक भरे जाएंगे अभी इसमें थोड़ा टाइम है, वो भी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। बाकी आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, फिजिकल होगा, वो जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आएगा उसमें आपको बता दिया जाएगा कितने किलोमीटर दौड़ना है, कितने टाइम में है, वो सब चीज़ आपको फुल नोटिफिकेशन आने में बता दिया जाएगा। अभी फिलहाल के जो शॉर्ट नोटिफिकेशन में जानकारी है, ऑनलाइन अप्लाई आपके शुरू होंगे चौबीस दिसंबर से, तो काफ़ी लंबा समय है अभी, अभी नोटिफिकेशन आ जाएगा। चौबीस दिसंबर से आपके फॉर्म अप्लाई शुरू होंगे और बाईस जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे रात को बारह बजे तक। तो ये आपकी आने वाली वैकेंसीज हैं। अगर आपके अभी तक कोई डॉक्यूमेंट वगैरह पूरे नहीं है तो वो आप अभी तक अभी से पूरे कर सकते हैं। जो लास्ट जो लास्ट डेट रहती है उसी पे आपको डॉक्यूमेंट पूरे होने चाहिए। यानी किसी का थ्री ईयर का एक्सपीरियंस अभी कंप्लीट नहीं है, एक दो महीने का टाइम रह रखा है, तो वो तब तक आप अपना कंप्लीट कर सकता है या फिर अपना एक्सपीरियंस वगैरह बनवा सकता है जहाँ से भी आपके पास एक्सपीरियंस था। तो ये आपकी बाईस जनवरी लास्ट डेट रहने वाली है और अप्लाई की डेट दिसंबर से शुरू होगी, चौबीस दिसंबर से। तो ये थी आज की अपडेट ITBP रिक्रूटमेंट का, जो कि मोटर मैकेनिक ट्रेड के लिए निकाली गई है और काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है। पिछली बार काफ़ी पोस्टें इसमें खाली गई थी, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिजिकल भी होता है और बाकी जो सिलेबस होता है इसका टेक्निकल से भी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लगभग सत्तर के आसपास, जहाँ तक मुझे याद है सत्तर के आसपास आपके टेक्निकल के क्वेश्चन आते हैं और तीस के आसपास नॉन टेक के क्वेश्चन आते हैं, जो कि बेसिक BrO के ही मोड पे रहता है, लेवल उसका वही रहता है BrO vehicle mechanic वाला। तो ये आपकी वैकेंसीज आने वाली है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।